नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, क्या मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए हम देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल दवा के तौर पर कर सकते हैं? हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल, क्या मुर्गी पालन के व्यवसाय में दवा के तौर पर मुर्गियों के लिए हम देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल कर सकते हैं? इस सवाल का सटीक जवाब जानने के लिए अब यह वीडियो शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहां पर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर इस वीडियो की लिंक को यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा यदि आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने यहां पर अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को मैं अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा। बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि आखिर मुर्गी पालन के व्यवसाय में दवा के तौर पर क्या मुर्गियों के लिए हम देसी दारू या फिर दोस्तों शराब का इस्तेमाल कर सकते हैं?
आज भी गांव देहात में जब मुर्गियों पर हल्की हल्की बीमारी आ जाती है तो मेरे मुर्गी पालक भाई दोस्तों यहां पर देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में यह फिर सही है या गलत है? आखिर मुर्गी पालन के व्यवसाय में हमें दवा के तौर पर देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर नहीं? इस सवाल का लेते हैं दोस्तों यहां पर सटीक जवाब। तो देखिए दोस्तों, इस सवाल का सटीक जवाब आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए है खुश खबर कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक, आइए लिंक को टच कर दीजिए और मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाइए। साथ ही साथ में दोस्तों, भारतवर्ष में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक जो कोई बेरोजगारी युवा है, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति है, वयस्क आबादी का सदस्य कि जिसको आज तक बताने वाला कोई नहीं था, सिखाने वाला कोई नहीं था, यहां से आगे दोस्तों कोई भी मुर्गी पालक भाई हो, उसे सिखाने वाला मैं हूं, उसे दिखाने वाला मैं हूं, उसे समझाने वाला मैं हूं। यानी कि आप मेरा और हमारे टीम का मार्गदर्शन पाकर दोस्तों आप इस व्यवसाय के माध्यम से कमा सकते हैं लाखों का मुनाफा, क्योंकि हम उत्पादन से लेकर बिक्री तक दे रहे हैं सटीक जानकारी। तो ऐसे में दोस्तों आपको भी अगर देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में जुड़ना है और कमाना है लाखों का मुनाफा, तो ध्यान से सुनिए। फीड का खर्चा घटाने के लिए हम सपोर्ट करेंगे। आपकी मुर्गी और चूज़ों पर बीमारी ना आए इसलिए आपको जानकारी दी जाएंगी, टीकाकरण किस प्रकार से करना है, अगर उन पर बीमारी है तो आती है तो तत्काल प्रभाव से कौन सा इलाज करना है, इसकी जानकारी। आखिर में दोस्तों हैचरी का इस्तेमाल करते हुए ज्यादा से ज्यादा चूजों का प्रोडक्शन तैयार करना और जो तैयार हो रहे चूजे हैं उनकी ब्रूडिंग और पालन पोषण किस प्रकार से करना है, इसकी सटीक जानकारी। और साथ ही साथ में दोस्तों आपके पास तैयार होने वाली देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, देसी अंडा, देसी चूजा, इनके मार्केटिंग के लिए भी आपको सपोर्ट किया जाएगा। तो ऐसी ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों उत्पादन से बिक्री तक अगर आपको यहां पर कमाना है लाखों का मुनाफा दोस्तों, तो आपको ये पूरी सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से जुड़ना होगा। जुड़ने के लिए दोस्तों संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही आपका कॉल आएगा मैं फोन उठाऊंगा, उसके बाद विस्तार से समझाऊंगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ही काम करना है, व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपको पूरा नाम, पता, छह अंकों का पिन कोड, नहीं तो आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना है। जैसे ही इतनी सटीकता से जानकारी आप प्रस्तुत करोगे, उसके बाद दोस्तों मैं व्हाट्सएप पर मेरा फोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ आठ eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। उस पर पाँच सौ रुपये स्क्रीनशॉट, पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भिजवाना है। इससे दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा और इसके माध्यम से दुनिया की कोई भी ताकत केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आपको इस व्यवसाय के माध्यम से दोस्तों लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। तो देखिए दोस्तों, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण बात है कि लक्ष्मी आपके द्वार पर है। अगर आपको इस व्यवसाय के साथ जुड़ना है, लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, तो दोस्तों आज ही आप हमारे साथ जुड़ सकते हो इंडियन मुर्गी पालन के साथ। संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर।
तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण मैं जानकारी अब आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। कौन सी जानकारी? कि एक सवाल है मन में कि क्या देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल दवा के तौर पर मुर्गियों के लिए हम कर सकते हैं? देखिए दोस्तों, इसका इस्तेमाल किसी डॉक्टर ने सूचित किया है? नहीं। किसी केमिस्ट ने सूचित किया है? नहीं। लेकिन दोस्तों, आज भी गांव देहात में देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल मुर्गियों की बीमारी दूर भगाने के लिए किया जाता है। फिर देसी दारू यानी शराब में क्या होता है कि जिसका इस्तेमाल करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप देसी दारू का इस्तेमाल यानी शराब का इस्तेमाल समझो एक दवा के तौर पर करोगे तो ये बहुत उपयोगी होगी। क्यों दोस्तों? तो इसमें अल्कोहल अल्कोहल है और अल्कोहल जो है दोस्तों एक दवा का ही कंटेंट है। अगर अल्कोहल की मात्रा आप सही प्रकार से सही तरीके से सही मात्रा में लोगे तो दोस्तों आपकी मुर्गियों के शरीर में जो कुछ बीमारी आई है उसको तकरीबन 30 से 50 प्रतिशत कम करने में यह जो देसी दारू और शराब में अल्कोहल मौजूद होती है बहुत सहायभूत हो जाती है। यानी कि दोस्तों, क्या देसी दारू यानी शराब हमारे लिए हमारे लिए मुर्गियों के लिए दवा बन सकती है? तो सौ प्रतिशत बन सकती है अगर आप इसका इस्तेमाल सही प्रकार से करोगे तो। अगर आप एक लीटर पानी में पाँच एम एल तक ये जो है दोस्तों देसी दारू यानी शराब मिक्स करके पिलाते हो अपनी मुर्गियों को और चूज़ों को, तो सौ प्रतिशत उन पर जो कुछ बीमारी आई है वह तीस से लेकर पचास प्रतिशत कम हो जाती है। और ऐसी परिस्थितियों में मुर्गे और चूज़े फीड खाना शुरू कर देते हैं, जिसके माध्यम से दोस्तों एक बार बीमारी दूर हटने के लिए तैयार हो गई तो दोस्तों आपको सहायता हो जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों देसी दारू देने की वजह से 30 से 50 प्रतिशत तक आपको मुर्गियों में फ़र्क दिखाई देता है। जिस बात से 30 से 50 प्रतिशत तक फ़र्क दिखाई देगा तो दोस्तों वह दवा 100 प्रतिशत है, ऐसे मानने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन फिर एक बात कहना चाहता हूँ कि किसी भी डॉक्टर ने या केमिस्ट ने यह सुझाया नहीं है, ये गांव देहात में चलने वाला एक उपाय है कि जिसके रिजल्ट बढ़िया मिलते हैं। इसलिए आप अपने सत्संग विवेक बुद्धि के अनुसार देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल जो है दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में मुर्गियों की बीमारी दूर करने के लिए कर सकते हो। यानी कि दोस्तों अल्कोहल के कारणवश मुर्गियों के शरीर पर आई हुई बीमारियां दूर तो हो सकती है, लेकिन सही मात्रा में इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो फिर आपका सवाल आएगा, सर आप इसे दवा मानते हैं या फिर नहीं? तो अगर सही मात्रा में इस्तेमाल करें तो मैं इसे सौ प्रतिशत दवा ही मानता हूँ। तो दोस्तों यह था आपके सवाल का जवाब कि देसी दारू यानी शराब का सही मात्रा में इस्तेमाल करके यह दवा आप मुर्गियों की बीमारी दूर करने के लिए इस्तेमाल में ला सकते हो। यह बारीक, यह छोटी जानकारी मैं मेरे वीडियोस में जो है वो तो बताता हूँ, लेकिन परफेक्ट जानकारी मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग में देता हूँ। अगर आपको भी देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करके इस व्यवसाय में लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम में। हमारे साथ जुड़ने से दोस्तों आपको सटीक जानकारी मिलेगी, जिससे लाखों का मुनाफा प्राप्त करने का आपका सपना हो जाएगा दोस्तों पूरा।
तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है तो किस प्रकार से समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल करना है। जैसे ही आप कॉल करोगे तो मैं फ़ोन उठाऊंगा। उसके बाद दोस्तों आपको व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका पूरा नाम, पूरा पता, छः अंकों का पिन कोड भिजवाना है। जैसे ही आप इतनी जानकारी भेजोगे दोस्तों, इतनी जानकारी भेजने के साथ ही मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ eight two six five zero double आठ zero double eight four six zero आपको भेजूंगा। उस पर पाँच सौ रुपये भेजकर आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट भिजवाना है। जैसे आप स्क्रीनशॉट भेजोगे दोस्तों तो केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर दोस्तों आपको ऐसा बेहतरीन यहाँ पर मार्गदर्शन मिलेगा जिससे दुनिया की कोई भी ताकत इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको वंचित नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों इसी के साथ साथ और एक है खुशखबर दोस्तों कि आपके लिए हमने इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक, आइए लिंक को टच कर दीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए, जिससे लाखों का मुनाफा प्राप्त करने का आपका सपना हो सकेगा पूरा। तो दोस्तों यह पूरा वीडियो और आपके सवाल का जवाब कि देसी दारू यानी शराब का इस्तेमाल दवा के तौर पर सही मात्रा में करने से आपको होगा फ़ायदा। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख कर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहाँ पर मानते हैं तो ज़रूर चैनल को Subscribe कर लीजिए। चैनल को Subscribe करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाए, वहाँ पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चाहिए चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।